दो दिन न्यूट्रल के बाद I don't know sir last time कब FIIs पॉजिटिव था?
एब्सोल्युटली ग्लोबल पॉजिटिव FIIs लंबे समय बाद पॉजिटिव आए और दीप यहीं पर मैं डेटा डिस्कस कर लेना चाहता हूँ FIIs के। दो सौ बहत्तर करोड़ की बिकवाली है कैश मार्केट में FIIs की तरफ से, अब तक की सबसे छोटी बिकवाली, पहली बात।
जी।
दूसरी बात, वायदा कारोबार में जो डेटा है वो बहुत ही तगड़े है। 990 करोड़ की इंडेक्स में खरीदारी है। और मजे की बात देखिए, आप डेटा अंदर जाके देखिए, इंडेक्स में जो 990 करोड़ की है ना, इसमें 9 करोड़ अलग निकाल दो, 10 करोड़ अलग निकाल दो, 980 करोड़ इंडेक्स लॉन्ग है, इंडेक्स लॉन्ग है,
जी। हम्म। हम्म। लॉन्ग है, वाह, ये तो ये तो बहुत बढ़िया सर।
मतलब शॉर्ट कवरिंग नहीं है, फ्रेश लॉन्ग बनाए।
हम्म। फ्रेश लॉन्ग बनाए हैं,
अगर 17,000 के ऊपर बंद होने पर FIIs इंडेक्स को लॉन्ग कर रहे हैं, ये बड़ी बात है।
ये बड़ी बात है।
तो नेट नेट इंडेक्स लॉन्ग में, मतलब 95% लॉन्ग है, 5% शॉर्ट कवरिंग है। उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी एग्रेसिव लॉन्ग बनाई है FIIs। तो ये, ये डेटा क्वालिटी वाइज बहुत बढ़िया है। दूसरा, 1770 करोड़ के स्टॉक फ्यूचर्स, लगातार दूसरा या तीसरा Trading सेशन है जब Stocks की कैश में जो बिकवाली उससे ज्यादा स्टॉक फ्यूचर्स खरीदे जा रहे हैं, और स्टॉक फ्यूचर्स दमदार खरीद रहे हैं, मतलब छोटा नहीं है।
यस सर। हम्म।
1700-1800 करोड़ की स्टॉक फ्यूचर्स में खरीदारी बहुत बड़ी होती है।
बहुत बड़ी होती है,
सो इस लिहाज से आपके लिए तो एक तरफ इंडेक्स खरीद रहे हैं, स्टॉक फ्यूचर्स खरीद रहे हैं और कैश की बिकवाली रोक रहे हैं।
कम रह गया।
अच्छा, मजे की बात एक और देखिए, आमतौर पर ऐसे माहौल में घरेलू फंड है ना, वो क्या करते हैं, बोले अच्छा आप लेने आए हो, ये लीजिए सप्लाई, FIIs देने आएंगे हम लेंगे, उल्टा करते हैं।
हम्म। उल्टा करते हैं जी।
अभी ये भी नहीं बेच रहे, 1200 करोड़ की कैश में खरीदारी इनकी भी है, तीन दिनों से घरेलू फंड्स की खरीदारी कम नहीं पड़ी है।
अच्छा फिगर। Yes sir.
तो अब दो तीन चीजें बहुत बढ़िया है बाजार के ऊपर जाने के लिए।
जी।
पहला, FIIs की घटती हुई बिकवाली, दूसरी घरेलू फंड की मेंटेन्ड खरीदारी, और तीसरा जो परेशान, पजल्ड और लॉस में जो Traders हैं, जो भाव आते आते अपने में या तो स्टॉप लॉस ट्रिगर होने की वजह से, मार्जिन कॉल्स ट्रिगर होने की वजह से हल्के हो गए, या जिन जिन के प्राइस आ रहे हैं वो निकलते जा रहे हैं, तो बाजार उनकी तरफ से भी तीसरी महाशक्ति से हल्का होता दिख रहा है।
Yes sir. Yes sir, Correct,
correct. सो हल्के बाजार और बड़े इंस्टीट्यूशंस की खरीदारी, ये ट्रेंड को नेगेटिव से न्यूट्रल में बदलने की ताकत रखती है। आज ही हो जाए तो क्या कहने, फिंगर्स क्रॉस, इससे बढ़िया बात हो नहीं सकती, नहीं तो अगले हफ्ते के लिए तो हम तैयार हैं,
बिल्कुल बिल्कुल तैयार है सर, <laughs> हंड्रेड परसेंट। तो चलिए, ये अच्छा संकेत है। बाकी संकेत सर आज के?
हाँ, तो FIIs की हम बात कर ही चुके हैं।
एफ I S positive.
हाँ, FIIs के संकेत में एक ही चीज है कि थोड़ी सी इंडेक्स की लॉन्ग पोजीशन तिरसठ परसेंट से बढ़कर छियासठ परसेंट आई, कोई चिंता की बात नहीं। जिस तरह की लॉन्ग पोजीशन बनाई है उस हिसाब से कोई बहुत बड़ी लॉन्ग बढ़कर नहीं है, तो अभी भी कंफर्ट है।
हम्म। हम्म।
आ, घरेलू फंड पॉजिटिव है ही, वायदा कारोबार के संकेत न्यूट्रल है, सेंटीमेंट पॉजिटिव है, ट्रेंड मेरा अभी तक डेटा के लिहाज से नेगेटिव है।
एक आध दिन और दीजिए।
वही बदलने के लिए तैयार है, बट आज की क्लोजिंग हाँ
बट ट्रेंड के अलावा अगर आप सोचें दीप, तो एक भी संकेत आज नेगेटिव नहीं है।
नेगेटिव
चार पॉजिटिव संकेत बहुत दिनों बाद मिले और एक न्यूट्रल है, और वो न्यूट्रल भी मैं पॉजिटिव रख सकता था।
बिल्कुल
पुट कॉल रेशियो 1.11 पर है, आ, तो इसलिए पुट कॉल रेशियो थोड़ा हायर साइड पर है।
जी
लेकिन इसमें एक अच्छी चीज है, हल्की पोजीशन पर पुट कॉल रेशियो है, भारी पोजीशन पर नहीं है, तो इसलिए कंफर्ट है।
यस सर, कंफर्ट है बिल्कुल। तो आज के संकेत तो बेहतरीन लग ही रहे हैं। लेवल्स क्या इंपॉर्टेंट?